भारत ने Bazball को धर्मशाला में लताड़ा, भारतीय युवा खिलाड़ियों ने 4-1 से इंग्लैंड को पछाड़ा। जी हां, बात करें इस टेस्ट श्रृंखला की तो यहां पर भारतीय टीम ने इस टेस्ट श्रृंखला पर 4-1 से कब्जा कर लिया है। वहीं अगर हम धर्मशाला टेस्ट की बात करें, उस पर चर्चा करें तो गुरु यहां पर लताड़ दिया है भारतीय खिलाड़ियों ने। पारी और 64 रन से Bazball को मात दिया और जो हवा और जो सेखी बानी गई थी कि भैया Bazball आएगा, भारतीय युवा टीम को पूरी तरीके से धाराशाही कर देगा, इस श्रृंखला पर कब्जा जमा लेगा, क्योंकि इससे पहले बेन स्टोक्स और ब्रेंडन मैकुलम एक भी टेस्ट श्रृंखला नहीं आ रहे थे गुरु। लेकिन भारतीय कंडीशन में भारतीय स्पिनरों के आगे पूरी तरीके से इंग्लिश बल्लेबाज धाराशाही हो गए, वहीं भारतीय युवा बल्लेबाजों के आगे इंग्लिश गेंदबाज धाराशाही हो गए। हर एक डिपार्टमेंट की बात करें वहां पर भारतीय टीम इंग्लैंड से आगे रही, चाहे वो बल्लेबाजी, चाहे गेंदबाजी, चाहे फील्डिंग, और सबसे बड़ी बात और सबसे अच्छी बात कि कप्तानी में भी rohitsharma ने बेन स्टोक्स को कहीं पर उठाकर फेंक दिया है। मतलब कोई तुलनात्मक दृष्टि से भी आप, अ, कंपैरिजन इन दोनों कप्तानों का नहीं कर सकते। बतौर कप्तान rohitsharma ने लीड किया है अपने युवा खिलाड़ियों को, वहीं कॉन्फिडेंस से लबरेज बेन स्टोक्स भैया पीछे रह गए, बहुत पीछे रह गए और शर्मनाक उनको हार का सामना करना पड़ा। ना उनके बल्ले से रन निकला, ना कप्तानी से वो कप्तानी हो पाई, और भैया बतौर कप्तान बेन स्टोक्स बुरी तरीके से फ्लॉप रहे। यहां पर इस श्रृंखला पर कब्जा जमा लिया और धर्मशाला टेस्ट में सबसे बड़ी हार भी झेलने को मिल चुकी है इस टेस्ट श्रृंखला की। जो सेखी बांधी गई थी, जो Bazball का हवा बना गया था, भैया वो हवा में उड़ चुका है और भारतीय स्पिनरों ने यहां पर अपना जलवा बिखाया और बि-, बिखेरा और तीसरे दिन ही टेस्ट मुकाबले को टी तक भी पहुंच, नहीं पहुंच पाया मुकाबला और मुकाबला समाप्त हो गया। यहां पर आर अश्विन ने अपने 100वें टेस्ट मुकाबले को यादगार बनाया फाइफर लगकर। कुलदीप यादव ने पहले इनिंग में फाइफर लेकर अपने मुकाबले को यादगार बनाया। यानी कि अश्विन जडेजा तो थे ही, अब कुलदीप यादव इस श्रृंखला में जो आउट ऑफ द बॉक्स या यूं कह सकते हैं आउट ऑफ द सिलेबस जो आए हैं भैया, उन्होंने परेशान कर रखा, हैरान कर दिया इंग्लिश बल्लेबाजों को और जो तैयारियां थी उनका सबका पर्दाफाश हो गया। एक नजर अगर हम स्कोर कार्ड पर डालें कि यहां पर क्या हुआ इंग्लैंड टीम के साथ, तो पहली पारी में 218, भारत ने जिसके जवाब में 477 बनाए, तो पूरी लीड भी नहीं उतार पाई इंग्लैंड टीम और एक सौ पंचानवे पे ऑल आउट हो गई। उनके तरफ से रूट ने 84, बेन स्टोक्स के नाम 2, बेस्टो के नाम 39, टॉम हार्टली के नाम 20, यानी जो स्टोक्स इनके कप्तान हैं उनका औसत इस श्रृंखला में टॉम हार्टली से भी कम है। तो ये कितनी शर्मिंदगी वाली बात है कि आप ऐसे लीडर की अगुवाई में खेल रहे हैं, जो बल्ले से बुरी तरीके से फ्लॉप रहा। वहीं अगर भारतीय गेंदबाजों की बात करें गुरु, तो अश्विन ने पांच, बुमराह ने दो, दो विकेट कुलदीप और एक विकेट जडेजा के नाम रहा और पूरी टीम समाप्त हो गई एक सौ पंचानवे पे। धर्मशाला टेस्ट पर भारतीय टीम ने कब्जा किया, इस श्रृंखला पर चार एक से भारतीय टीम ने कब्जा किया और दिखा दिया कि युवा जोश में बहुत ही दमखम है, बहुत ही जुनून है और इनमें काबिलियत भी कूट कूट कर भरी है, किसी की जरूरत नहीं है। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि गुरु भारत की इस जीत से आप कितने खुश हैं और इंग्लैंड ने जो सेखी बांधी थी उसका हवा कैसे भारतीय खिलाड़ियों ने उड़ाया। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।